यदि आपने कभी किंग कांग उन्नीस सौ बासठ और 2005 या कोंग द स्कल आइलैंड्स 2017 फिल्में देखी हैं तो आपको गोरिल्ला के विशिष्ट व्यवहारों में से एक याद होगा, अर्थात छाती पीटना। हो सकता है हम में से बहुत से लोग सोचते हों कि चरित्र इसलिए है क्योंकि गोरिल्ला दिखाना चाहता है कि वो मजबूत है, बहादुर है, किसी को भी डरा सकता है। आमतौर पर नर गोरिल्ला जितना बड़ा होता है, वो उतना ही अच्छा अपना सीना पीट सकता है। छाती पर यह वार संचार की एक दिलचस्प शाखा है, क्योंकि वे मुखरता के माध्यम से नहीं बल्कि शारीरिक क्रियाओं के माध्यम से किए जाते हैं जिन्हें देखा और सुना जा सकता है। आश्चर्यजनक रूप से गोरिल्ला की कुछ प्रजातियां अपनी छाती पीटती हैं और इसकी आवाज़ एक किलोमीटर दूर से भी सुनी जा सकती है। मैक्स प्लैंक इंस्टीट्यूट फॉर इवोल्यूशनरी एंथ्रोपोलॉजी के जर्मन वैज्ञानिक एडवर्ड राइट गोरिल्ला की आदतों की जांच करने की कोशिश कर रहे हैं। उनके शोध ने निष्कर्ष निकाला कि छाती की ताली की आवाज़ गोरिल्ला के आकार की शक्ति का एक बयान है। शरीर के आकार को सूचित करना महत्वपूर्ण है, क्योंकि यह साथी चुनने में पुरुषों और महिलाओं दोनों के लिए प्रतिस्पर्धा करने की क्षमता दिखा सकता है। दूसरे शब्दों में, चेस्ट पंच शरीर के आकार के बारे में जानकारी देते हैं। गोरिल्ला स्वयं आमतौर पर दो पैरों पर खड़े होते हैं और जल्दी से बार बार अपने हाथों से अपनी छाती पीटते हैं। यह उसी टीम द्वारा किए गए पिछले शोध में परिलक्षित होता है, जिसमें पाया गया कि पुरुष पर्वतीय गोरिल्ला न केवल सामाजिक रूप से प्रभावी हैं, वे भी छोटे पुरुषों की तुलना में बेहतर प्रजनन सफलता प्राप्त करते हैं। मैक्स प्लैंक इंस्टीट्यूट के अध्ययन के प्रमुख लेखक एडवर्ड राइट ने कहा, गोरिल्ला की छाती की धड़कन जानवरों के साम्राज्य की प्रतिष्ठित ध्वनियों में से एक है, इसलिए ये बहुत अच्छा था कि हम दिखा सकते हैं कि शरीर के आकार को इस तरह से एनकोड किया जा सकता है। लीपजिग, जर्मनी में विकासवादी नृविज्ञान। मादा गोरिल्ला आमतौर पर छाती की लगातार तालियों की आवाज़ से अपने साथी का चयन करती हैं। इस बीच पुरुष गोरिल्ला के लिए छाती पर एक झटका किसी के लिए एक चेतावनी है कि अगर वे लड़ाई में शामिल नहीं होना चाहते हैं तो गड़बड़ न करें। 2008 तक ज्वालामुखी राष्ट्रीय उद्यान में जंगली में लगभग 600 पर्वत गोरिल्ला रहते थे। गहन संरक्षण प्रयासों के बाद ये संख्या 1000 से अधिक हो गई है, जिसमें अवैध शिकार विरोधी गश्त और जंगल में गोरिल्ला की देखभाल करने वाले पशु चिकित्सकों का प्रशिक्षण शामिल है। गोरिल्ला का निवास स्थान कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य, रवांडा और युगांडा में संरक्षित क्षेत्रों तक सीमित है। हालांकि अवैध शिकार, युद्ध और मानव संचारित बीमारियों सहित खतरे बने हुए हैं।